Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. तो स्टूडेंट्स, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। ये एप्लीकेशन स्पेसिफिकली एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन में आपको लॉगिन करना होगा अपनी जीमेल आईडी से, and once you have logged in आप इस पेज पे जाएंगे। आप यहाँ पर इस पेज पे देख सकते हैं एक कोड है क्रैक टेन। अगर आप ये कोड क्रैक टेन यूज करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप परचेज करते हैं हमारा कोर्स को। अब कोर्स हम आप, आप सोचेंगे कि ये कोर्स इतना अच्छा, इतना इंपॉर्टेंट कोर्स क्यों है, क्या रीजन है इस कोर्स का इतना अच्छा होने का। देखिए, हम डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड करेंगे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे। मतलब डेली बेसिस पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे उस दिन के कंटेंट की, एकदम अच्छे से, बिल्कुल नोट्स फॉर्मेट में, ताकि आपको खुद के नोट्स ढूंढने ना पड़े, बनाने ना पड़े और ये नोट्स पढ़ के आपकी रिवीजन हो सके। यही आपको क्विज भी हम प्रोवाइड करेंगे सेम कंटेंट की डेली बेसिस पे, बीस से क्वेश्चंस की क्विज होगी, आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, जो आप रिवीजन के लिए हमारा पीडीएफ पढ़ के कोर्स को रिवीजन करने के लिए अगर आप जब चाहेंगे कि मैं कहां से रिवाइज करूं, हम आपको एप्लीकेशन पे ही रिवाइज करा देंगे अपनी थ्रू this quiz. ऐसे ही वीकली फॉर्मेट में आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज मिलेगी और PDF, compiled PDF of important questions of that week. ऐसे ही मंथली बेसिस पे एक टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की पीडीएफ मिलेगी, जो बहुत अच्छी पीडीएफ होती है, बिल्कुल कहते हैं ना एकदम star questions, most important questions of that month हम कवर करते हैं। इसी के साथ साथ जो बच्चे बैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है। बहुत अच्छा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ninety nine point nine nine percent हम अपना कंटेंट कवर कर देते हैं रिलेटेड टू बैंकिंग अवेयरनेस। इसी के साथ साथ आपको पता होना चाहिए, हम अब प्रोवाइड करते हैं आपको बीस टॉपिक के पीडीएफ। ये टॉपिक की पीडीएफ कौन-कौन सी होती हैं, जैसे अगर आपने एग्जाम में देखा होगा ऐप से रिलेटेड, ऑब्यूटरी किस पर्सनैलिटी की मृत्यु हो गई, बुक्स किस बुक को कौन से ऑथर ने लिखी है, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में, नेशनल अफेयर्स के बारे में, इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, डिफेंस के बारे में, ये पर्टिकुलर सैटेलाइट किसकी है, ये मिसाइल किसके द्वारा लॉन्च की गई, तो इससे रिलेटेड हम सब आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इसी के साथ साथ कुछ स्पेशल करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं, इंटरेक्टिव पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड की जाती हैं अगर आप हमारा कोर्स परचेज करेंगे तो, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहेंगी। और जो ये सारा कंटेंट हम अभी आपसे मैं बात कर रहा हूं, ये कंटेंट बाइलिंगुअल है। बाइलिंगुअल मतलब इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया जाता है एज वेल एज ये Hindi में भी हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर हम आप बहुत अच्छे से रिवाइज कराते हैं, आपको कंटेंट पढ़ाते हैं। आपको कुछ ना समझ आए तो आप वहां से जाके रेफर कर सकते हैं।
एक कोड और याद रखना, वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of AffairsCloud.com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। एक इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे कोर्स को 2 साल के लिए एज वेल एज 1 साल के लिए परचेज कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट 2 साल बाद एग्जाम देना चाहता है, वो लॉन्ग टर्म प्लान कर रहा है, आपकी ग्रेजुएशन अभी खत्म हुई है एंड आप चाहते हैं कि आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे से हो एंड आप अपना 100% दे के एग्जाम देना चाहते हैं, तो आप 2 साल का भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। एज वेल एज अगर कोई प्लान कर रहा है नेक्स्ट ईयर पेमेंट करने का, नेक्स्ट ईयर प्लान कर रहा है अपना एग्जाम देने का, देन वो 1 साल का कोर्स भी परचेज कर सकता है। इवन अगर आपने 1 साल का कोर्स परचेज कर सकता है एंड आप उसका 1 साल और एक्सटेंशन चाहते हैं, तो वो भी हमारा कोर्सेज ऑफर करता है, आप जाके चेक कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट Brand Ambassadors डिस्कस करेंगे अप्रैल मंथ के। ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, बिल्कुल वन लाइनर फॉर्मेट में ही आपका सेशन रहेगा। आपको पता ही है टॉपिक आपको क्या याद रखना है, कंपनी का नाम, ऑर्गेनाइजेशन का नाम, जिसने किसी so respective so and so personality को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया या किसी कैंपेन के लिए अपॉइंट किया है, तो वो सारी चीज़ें आपको इसमें ध्यान रखनी है। सो दो, दो से तीन चीज़ होती हैं पर्टिकुलर न्यूज़ में, ऑर्गेनाइजेशन, उसके कैंपेन का नाम और उस व्यक्ति का नाम। चलिए नोट जरूर बनाना, बिल्कुल वन लाइनर फॉर्मेट में पूछा जाता है एक ब्रांड एम्बेसडर, तो आप ये समझिए आपके एग्जाम में आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टा हैंडल है Vikas underscore R R A N A. सबसे पहले तो हम बात करेंगे फार्म इजी की। फार्म इजी एक ब्रांड है और एक हेल्थ केयर एप्लीकेशन है। बेसिकली आप इसको हेल्थ केयर सेक्टर से जोड़ सकते हैं, ठीक है। लोगों को वेरियस हेल्प करना, उनको किसी चीज़ का इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना या फिर किसी डॉक्टर से कनेक्ट करना, कोई प्रोडक्ट सेल करना, तो ये सारी चीज़ें आपके इसके हेल्थ केयर एप्लीकेशन के अंदर आ जाती हैं। तो फार्म इजी, फार्म इजी ने अभी किन को अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया फॉर देयर कैंपेन घर बैठे बैठे take it easy campaign. I repeat, अभी फार्म इजी ने एक्टर आमिर खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया फॉर देयर कैंपेन, जो आपको नाम याद रखना है, क्या है कैंपेन का नाम? घर बैठे बैठे टेक इट इजी, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर इसी के साथ साथ याद रखना, अभी रिसेंटली आमिर खान एक आईपीएल कैंपेन के भी पार्ट रहेंगे 2022 में।
मूविंग ऑन, लॉयड। लॉयड आपको याद रखना है ये एक हैवेल्स इंडिया कंपनी का ही ब्रांड रहेगा, उनका पार्ट है। Lloyd one of the consumer durable brands of major electronic goods brand Havells India has endorsed former Indian cricketer Sourav Ganguly ji. आप इनको जानते हैं सौरव गांगुली ये कौन है अभी, इनको दादा के नाम से जाना जाता है, वेस्ट बंगाल में काफ़ी फेमस हैं ये, ठीक है, मतलब फेमस तो ऑल ओवर इंडिया ही है लेकिन ये वहाँ से बिलोंग करते हैं। तो सौरव गांगुली इनको प्रेसिडेंट भी हैं ये कहाँ के, बीसीसीआई के, board of control for cricket के, ठीक है। इनको अभी लॉयड के द्वारा अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो आपको ये न्यूज़ पता होनी चाहिए। मूविंग ऑन, नेक्स्ट भी हम एक इंडियन क्रिकेटर की ही बात करेंगे, रॉबिन उथप्पा। इनको भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है कर्नाटका ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव का। I repeat, Karnataka brain health initiative के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? Robin Uthappa. Karnataka health department के द्वारा इनको ब्रांड एम्बेसडर का घोषित करा गया for their Karnataka brain health initiative, जिसको के ए बी एच आई बी का भी, भी बोल रहे हैं। नेक्स्ट बात करेंगे अपग्रेड की। अपग्रेड आप जानते हैं ये एक एडुटेक प्लेटफॉर्म है, ये वेरियस कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं आपको, सर्टिफिकेशन कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं इन वेरियस डिफरेंट फील्ड्स, लोगों को बेसिकली स्किल्स प्रोवाइड करते हैं, उनकी स्किल्स को अप करते हैं। तो अपग्रेड के द्वारा अभी अमिताभ बच्चन, आप काफ़ी फेमस एक्टर हैं, इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया ताकि लोग, देखो ब्रांड एम्बेसडर घोषित करने का रीजन क्या होता है, किसी ब्रांड को वैल्यूएशन देना। फॉर एग्जाम्पल कोई कंपनी है, दो कंपनी है, ए कंपनी और बी कंपनी। ए कंपनी ने तो किसी बहुत ही दिग्गज आदमी जैसे अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया, बी कंपनी ने किसी राम भाई को कर लिया, कौन है राम कोई नहीं जानता। रीजन बीइंग अब क्या होगा, ए कंपनी से लोगों को दिखेगा कि हाँ अमिताभ बच्चन जी ए कंपनी के साथ हैं, तो डेफिनेटली ए कंपनी अच्छी होगी। डेफिनेटली जो कंपनी ए कंपनी चाहे वो कोई प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रही हो या फिर कोई सर्विस दे रही हो, उनका प्रोडक्ट या सर्विस बहुत अच्छा होगा, अप टू द मार्क होगा, तभी इतने बड़े व्यक्ति अमिताभ बच्चन जी इनके ब्रांड एम्बेसडर बने, तभी इन्हीं के साथ एसोसिएटेड किए। इसीलिए ग्रो कहाँ करेगा फिर, ए ग्रो करेगा रेदर देन बी को ग्रोथ नहीं दिखेगी, क्योंकि राम को तो कोई नहीं जानता। इसीलिए बड़े-बड़े लोगों को, जो फेमस लोग होते हैं, उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाता है एंड ब्रांड एम्बेसडर के लिए भी उनको बहुत अच्छा अमाउंट पे करा जाता है। नेक्स्ट, बाटा इंडिया, ये एक फुटवियर ब्रांड है, बहुत पुराना ब्रांड है, बहुत ही फेमस ब्रांड है। बाटा इंडिया ने अभी दिशा पाटनी, जो कि एक काफी फेमस एक्ट्रेस है, इनको ब्रांड एम्बेसडर घोषित कराया अपना। मूविंग ऑन, फिर बात करेंगे कृषि नेटवर्क की। कृषि नेटवर्क याद रखना आईआईटी के बच्चों का ये एक स्टार्टअप रहेगा जो कि अभी लॉन्च किया गया था। रीजन बीइंग जो आपके फार्मर्स हैं, फार्मर्स को अपनी डे टू डे प्रॉब्लम्स आती हैं, जो उनके क्वेश्चंस होते हैं, उनको सॉल्व करने के लिए, उनको एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, अवेयरनेस प्रोवाइड करने के लिए डिफरेंट प्रोडक्ट्स की, डिफरेंट क्लाइमेट की, डिफरेंट क्रॉप्स की, इसीलिए ये एक स्टार्टअप कृषि नेटवर्क लॉन्च किया गया था। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है पंकज त्रिपाठी को इनका ब्रांड एम्बेसडर घोषित करा गया और ये इन्वेस्टर भी हैं आपके कृषि नेटवर्क में।
नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्रांस की। फ्रांस के अभी रिसेंटली सेकेंड टर्म के प्रेसिडेंट कौन बने? वो है इमैनुअल मैक्रोन। सेकेंड टर्म अपना प्रेसिडेंशियल इलेक्शन इन्होंने जीत लिया है और अब ये प्रेसिडेंट बन गए हैं फ्रांस के for the second term. Moving on, Digit Insurance. Digit Insurance एक प्राइवेट कंपनी है जो कि one of the fastest Indian insurance, fastest growing Indian insurance company है। इनकी अभी रिसेंटली जो MD, managing director and chief executive officer बनी वो कौन है? जसलीन कोहली। ये भी आपको पता होना चाहिए। मूविंग ऑन, ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी। मैरी कॉम जो कि एक काफी फेमस बॉक्सर हैं, इनको लुपिन लिमिटेड के द्वारा अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया for their Shakti campaign. Important, Shakti campaign क्या है? शक्ति कैंपेन है जो वीमेन्स की कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होती है, मतलब जो हार्ट की डिजीज होती है वीमेन में, उनकी अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए वीमेन्स में ये शक्ति कैंपेन लॉन्च किया गया था। किनके द्वारा? लुपिन लिमिटेड के द्वारा। और लुपिन लिमिटेड के द्वारा ही इस शक्ति कैंपेन के लिए किनको? मैरी कॉम को, जो कि एक काफी फेमस वर्ल्ड बॉक्सर है, काफी फेमस बॉक्सर है, इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया। कहां से बिलोंग करती हैं मन ये मैरी कॉम? मैरी कॉम आपकी बिलोंग करती हैं किस स्टेट से, अगर आपसे पूछा जाए तो ये बिलोंग करती हैं मणिपुर से। ठीक है, तो ये चीज आपको कुछ पता होनी चाहिए इनसे रिलेटेड। फिर शक्ति कैंपेन क्या है? To create awareness on the heart diseases among the women. Moving on, इसी के साथ साथ अगर आपसे कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस करूं मैं, जैसे चलो सबसे पहले तो दिल्ली की बात करते हैं। My electric vehicle, hobby hubs, इसी के साथ साथ दो रोबोट्स को फायर फाइटिंग टीम में ऐड किया गया। थर्ड ऑर्गेनिक एक्सपो कहां पे हुआ? दिल्ली में हुआ। इसी के साथ साथ आ, इंडिया का बिगेस्ट ड्रोन फेस्टिवल कहां पे हुआ? दिल्ली में हुआ। किनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया। इसी के साथ साथ पहला centre of excellence for khadi Delhi में है, अभी बना है, रिसेंटली कमीशन किया गया। फिर एक museum dedicated to former prime ministers of India, ये भी कहां पर है? दिल्ली में। ये रिसेंट में ये सारी न्यूज है दिल्ली से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट है आपको पता होनी चाहिए। चलिए फिर आते हैं नेक्स्ट, हम बात करेंगे माल्टा के प्राइम मिनिस्टर कौन है फॉर द सेकंड टर्म, वो है रॉबर्ट अबेला, प्राइम मिनिस्टर बने माल्टा के for the second term. Next हम बात करेंगे D to H, dish that is your direct direct to home, D to H की फुल फॉर्म होती है। डिश टीवी है ये डी टू एच होता है जो आपके घर में केबल कनेक्शन नहीं आता उसको क्या देते हैं, जैसे एयरटेल का D to H, Dish TV का डी टू एच लगा लिया। तो डिश टीवी आपकी कंपनी का नाम आपको याद रखना है। रिसेंटली इन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर किनको घोषित किया, वो है इंडियन क्रिकेटर ऋषभ पंत को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। इससे पहले ऋषभ पंत को एक स्टेट ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया था, कहाँ का? उत्तराखंड का। रीजन क्या था? वहां के बच्चों में, वहां के यूथ में स्पोर्ट्स के में एंकरेज करने के लिए, स्पोर्ट्स की अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए, स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड स्टेट के ब्रांड एम्बेसडर बने थे कौन? ऋषभ पंत। ठीक है, और दो साल के लिए इनको D to H direct to home brand Dish TV का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। नेक्स्ट, काफी इंपॉर्टेंट है ये भी, दीपिका पादुकोण काफी फेमस है, हम जानते हैं, काफी फेमस एक्ट्रेस हैं इनको, और ये पहली इंडियन बनी है अभी जिनको हाउस एम्बेसडर बनाया गया लुई विटॉन ब्रांड का। ये लुई विटॉन ब्रांड जो है ना, ये आपका बेसिकली कौन सा ब्रांड है? लुई विटॉन ब्रांड है, जैसे आप देख सकते हैं एलवी भी लिखा होता है, ये आपके यहाँ पे पर्स देख रहे हैं, वीमेन क्लोथिंग होती है, मेंस क्लोथिंग होती है, काफी अलग इनके गुडीज भी होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि आपके बैग्स हो गए, शूज हो गए, तो काफ़ी फेमस ब्रांड है ये। और ठीक है, काफ़ी महंगे इनके प्रोडक्ट्स होते हैं। इनका इंडिया के पहले वीमेन या पहला इंडियन जिनको हाउस एम्बेसडर घोषित किया गया लुई विटॉन का, वो कौन है? दीपिका पादुकोण। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी की, भारता, भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस। इन्होंने अभी recently national award winning actress Vidya Balan, हम सभी जानते हैं विद्या बालन बहुत ही फेमस एक्टर हैं, भूल भुलैया वन जो ओरिजिनल था उन्होंने, उसमें इन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, ठीक है, बहुत ही फेमस एक्ट्रेस हैं। इनको अभी रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, कहाँ का? Bharti AXA life insurance company का। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे चमेली देवी जैन अवार्ड की। ये देखो चमेली देवी जैन अवार्ड ना, ये इंडियन वीमेन जर्नलिस्ट को ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। I repeat, Indian women journalist को चमेली देवी जैन अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। और आरिफा जोहरी, इन्होंने अभी रिसेंटली ये चमेली देवी जैन अवार्ड को जीता। इसी के साथ साथ याद रखना, ये Are-, Aarefa Johari scroll dot in Mumbai based company में ये वर्क कर रही हैं एज ऑफ नाउ। फिर इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आपसे मैं और क्वेश्चन पूछूं, जैसे जरा बताओ, हेल्थ केयर सेक्टर में ड्रोन्स को रोल आउट करने वाली वो पहली स्टेट कौन सी बन गई है हेल्थ केयर सेक्टर में लाने के लिए ड्रोन्स को? वो है उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड वो पहली स्टेट बन गई है इंडिया की to roll out drones in health care sector. फिर जरा बताओ, वो पहली मेट्रो सिटी कौन सी बन गई है to get their own biodiversity register? Biodiversity register to get their, उनका खुद का बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर मिला उनको, वो कौन सी स्टेट है? कोलकाता। ठीक है, कोलकाता। फिर इसी के साथ साथ एक और बता दो, रिसेंटली इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना स्कीम ये किन के द्वारा लाई गई थी? ये राजस्थान के द्वारा लाई गई थी और इन्होंने अभी नई गाइडलाइंस इशू करी है for the implementation of Indira Gandhi शहरी रोजगार गारंटी योजना।
मूविंग ऑन, गेम्स 24/7, इन्होंने किन को भी अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया? ऋतिक रोशन को फॉर देयर रंबी सर्कल, जो कि एक ऑनलाइन स्किल गेमिंग प्लेटफॉर्म रहेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे अक्षय कुमार की। अभी हमने देखा था ऋषभ पंत को, जो कि इंडियन क्रिकेटर थे, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था उत्तराखंड स्टेट गवर्नमेंट का, ताकि वहां पे स्पोर्ट्स को बढ़ाया जा सके, स्पोर्ट्स की अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। और अभी रिसेंटली उसके बाद न्यूज आई कि अक्षय कुमार को ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है उत्तराखंड स्टेट गवर्नमेंट स्टेट का, उत्तराखंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर आते हैं। फिर जरा क्वेश्चन बताओ, अगर आपसे पूछा जा रहा है पहला लेवेंडर फेस्टिवल कहां पे हुआ था? अभी ये पहली बार ऑब्जर्व किया गया, फर्स्ट एडिशन है इसका। ये है भद्रवाह। कहां पर है ये भद्रवाह? ये आपका जम्मू एंड कश्मीर में है। फिर अगर इसी से रिलेटेड मैं पूछूं, fourth edition of Shirui lily festival, ये फोर्थ एडिशन है इसका, ये कहां पे हुआ था? मणिपुर में हुआ था, शिरुई लिली फेस्टिवल। इसी के साथ साथ उत्तराखंड का रिलेटेड एक क्वेश्चन और याद रखना, एक तो हो गया कि पहले स्टेट बनी जिन्होंने ड्रोन्स लॉन्च किया हेल्थ केयर सेक्टर में। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है उत्तराखंड से रिलेटेड न्यूज कि यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसको यहां पे इंप्लीमेंट किया जाएगा, ठीक है, उत्तराखंड में। अब इन्होंने बताओ जो इनको पैनल बनाया वो पैनल हेड किसके द्वारा किया जाएगा to implement uniform civil code in Uttarakhand? Ranjana Desai ji के द्वारा हेड किया जाएगा वो पैनल जो कि इंप्लीमेंट कराएगा uniform civil code in Uttarakhand. Next, Shehbaz Sharif, ये ट्वेंटी थर्ड प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं पाकिस्तान के। और एक और न्यूज आपको याद रखनी है पाकिस्तान की कि वो पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे पाकिस्तान के जिनको नो कॉन्फिडेंस मोशन से हटाया गया या नो कॉन्फिडेंस वोट से उनको हटाया गया अपनी पोस्ट से, वो थे इमरान खान। नेक्स्ट, नेक्स्ट है यूक्रेन के प्रेसिडेंट व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, इनको अभी recently John F Kennedy award से सम्मानित किया गया था फॉर डिफेंडिंग देयर डेमोक्रेसी। काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है ये क्वेश्चन कि जॉन एफ कैनेडी अवार्ड से अभी रिसेंटली किस प्रेसिडेंट को अपॉइंट किया गया या किस प्रेसिडेंट को उससे सम्मानित किया गया, वो है यूक्रेन के president Volodymyr Zelensky. Reason being, जैसे डिफेंडिंग डेमोक्रेसी की बात की जा रही है, ये प्रेसिडेंट हैं, स्टिल जब रशिया ने इन पे अटैक किया इन्होंने अपने देश को नहीं छोड़ा और वहां पे डटकर अपनी सेना के साथ मिलकर रशियन सोल्जर के साथ वो आज भी लड़ाई कर रहे हैं, इसी वजह से इनको जॉन एफ कैनेडी अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नायका की CEO and co founder Falguni Nayar, इनको EY entrepreneur of the year award से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट, एडिडास ब्रांड, सब जानते हैं इनके स्पोर्ट्स वियर आते हैं, आप देखते हैं शूज आते हैं, ये अपना खुद का एक बहुत स्पोर्ट्स बड़ा स्पोर्ट्स ब्रांड है। तो इन्होंने अभी मनिका बत्रा जो कि टेबल टेनिस प्लेयर हैं, इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित कर लिया गया है।
नेक्स्ट बात करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे। इनको अभी रिसेंटली नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया गया है और ये किसको रिप्लेस करेंगे? ये रिप्लेस करेंगे जनरल मनोज मुकुंद नरवाने सर को to become the new chief of army staff. Important news है ये भी, आपको अपॉइंटमेंट से रिलेटेड पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आ जाता है फिर रामदर्श मिश्रा, इनको सेलेक्ट किया गया फॉर सरस्वती सम्मान 2021। फिर आ जाते हैं डेविड एटनबर्ग। डेविड एटनबर्ग को champions of the earth life time achievement award से सम्मानित किया गया 2021 के लिए। किनके द्वारा? UNEP, United Nation Environment Programme, और इनका हेडक्वार्टर कहाँ है? नायरोबी, कीनिया में। नेक्स्ट आ जाते हैं प्रभात पटनायक। प्रभात, प्रभात पटनायक जी को मालकोम आदिशिष्य अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया था। ये काफी famous Indian economist and political commentator है। इसी के अलावा एक और अवार्ड होता है, वो है एलिजाबेथ एदिशिष्य अवार्ड, जो कि 2018 में लॉन्च किया गया था। मूविंग ऑन, नेक्स्ट बात करेंगे, काफी अच्छा है, हम बात करेंगे ओ हेनरी प्राइज की। ये ओ हेनरी प्राइज अमेरिका के द्वारा दिया जाता है, अमेरिका में दिया जाता है, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज में ये बेसिकली दिया जाता है। तो अभी क्या हुआ, अमर मित्रा जी ने एक अपनी बुक लिखी थी, नॉवल लिखी थी 1977 में, ये लिखी थी बंगाली में। तो अभी रिसेंटली इनकी बुक को चेंज करके, मैं नाम नहीं बताऊंगा, नाम आप बताएंगे, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। इस बुक को इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया था, ट्रांसलेट कर दिया रिसेंटली। फिर इस बुक के लिए इनको ओ हेनरी प्राइज से सम्मानित किया गया। आपको बताना है इस बुक का नाम क्या है, मैंने आपको बता दिया, ये अमर मित्रा जी को ओ हेनरी प्राइज से सम्मानित किया गया है। फिर बताओ वो पहली स्टेट कौन सी बनी है जिन्होंने इंप्लीमेंट किया डायनेमिक मैप। डायनेमिक मैप को for villages to track their land ownership. Land ownership को ट्रैक करने के लिए डायनेमिक मैप को इंप्लीमेंट करने वाली वो पहली स्टेट कौन है? बिहार। बिहार में ही इंडिया का लार्जेस्ट गोल्ड रिजर्व मिला भी। काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, ठीक है। केजीएफ से भी बड़ा, केजीएफ तो मूवी देखी होगी सबने, बताइए कौन सी मूवी की बात कर रहा हूं मैं। केजीएफ की फुल फॉर्म बता दो, चलो बहुत फैन है यहाँ पे केजीएफ के, केजीएफ की फुल फॉर्म बता दो और केजीएफ की स्टेट का नाम बता दो कहाँ पर है, जल्दी से कमेंट करके, फिर मैं मानूं बच्चे हाँ कि चीज़ों जनरल नॉलेज का आइडिया आपको। फिर बताओ माया, ये एक 24/7 व्हाट्सएप चैटबॉट था। जरा बताओ ये माया नाम से व्हाट्सएप 24/7 व्हाट्सएप चैटबॉट किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, किस स्टेट के द्वारा? केरला के लिए, and that too tourism, Kerala tourism के द्वारा माया जो कि 24/7 चैटबॉट है उसको लॉन्च किया गया था। फिर इसके साथ जरा बताओ किस स्टेट ने टॉप किया नीति आयोग की आयोग एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में। I repeat, NITI Aayog की एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स रिपोर्ट में किन्होंने टैक्स, अ, टॉप किया इसमें, वो कौन सी स्टेट थी? गुजरात। गुजरात में ही बात करें तो global centre for traditional medicine कहां पर है? जामनगर में। यहीं पर पहला स्टील स्लैग रॉड भी बन रहा है, ठीक है। ये कहां पर है? सूरत में। फिर इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मेघालय में इकोसिस्टम को डेवलप करने के लिए एमएसएमई का, आई रिपीट, एमएसएमई इकोसिस्टम को डेवलप करने के लिए मेघालय स्टेट में किस ऑर्गेनाइजेशन ने इनके साथ टाई अप किया? सिडबी ने। देखो ऐसे बनते हैं वन लाइनर नोट्स मेघालय में, या फिर इसको ऐसे कर लो एमओयू, ठीक है, टाई अप किया, एमओयू हो या टाई अप हो या एग्रीमेंट हो, आप कुछ भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि मेघालय में एमएसएमई इकोसिस्टम के लिए सिडबी ने इनके साथ टाई अप किया। तो ऐसे आपको बनाने चाहिए नोट्स, काफी हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। फिर अभी हमने देखा था गुजरात का जामनगर में global centre for traditional medicine, ये ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर, ये जो आपका है ना, ये जो जैसे ना कैसे कहते हैं ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर या global centre for traditional medicine, बात एक ही है, आपको आइडिया होना चाहिए कि हम ट्रेडिशनल मेडिसिन के सेंटर की बात कर रहे हैं। इस सेंटर को किसकी हेल्प से बनाया जा रहा है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की मदद से बनाया जा रहा है, ठीक। फिर इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है एक पर्सनल लोन्स की स्कीम प्रिजनर्स के लिए लॉन्च की गई थी किस स्टेट के द्वारा, बस नाम बता दो। महाराष्ट्र स्टेट के द्वारा लॉन्च की गई थी। पचास हजार तक का लोन वो अपने जैसे घर में बच्चों की एजुकेशन या हेल्थ के लिए या कि अपने बच्चों की शादी के लिए या किसी भी चीज के लिए पचास हजार तक का लोन ले सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आ जाता है वर्ल्ड बैंक ने वर्ल्ड का पहला वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड को लॉन्च किया, इशू करा। आई रिपीट, पहला wild life conservation bond issue किया गया किसके द्वारा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। किसके लिए? अफ्रीका के ब्लैक राइनो को सेव करने के लिए वर्ल्ड का पहला wild life conservation bond issue किया गया किसके द्वारा? और वर्ल्ड बैंक के द्वारा। नेक्स्ट पर आ जाइए जरा। पीयूष गोयल, इन्होंने इंडियन डेलीगेशन को लीड किया वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग जो कि हुई थी डेवोस में। क्वाड की बात करूं, चार मेंबर्स होते हैं, मालाबार एक्सरसाइज कंडक्ट की जाती है और अभी क्वाड की मीटिंग टोक्यो जापान ने होस्ट की थी रिसेंट में, ठीक है, जापान ने होस्ट की थी, याद रखना आपको, टोक्यो जापान ने। फिर इसी के साथ साथ एक क्वेश्चन और बता दो, डे से पूछ रहा हूं मैं आपसे कि कौन सा डे मनाया जाता है किस दिन, एक पूछूंगा बस, इंपॉर्टेंट रहेगा वो।
वर्ल्ड या फिर वर्ल्ड नहीं, नहीं, राजस्थान दिवस बताओ। राजस्थान दिवस, राजस्थान दिवस हम कब ऑब्जर्व करते हैं? थर्टीएथ ऑफ मार्च को आपका राजस्थान दिवस ऑब्जर्व करा जाता है। और एक और बता दो, चलो, अर्थ आवर। अर्थ आवर कब ऑब्जर्व करते हैं हम? अर्थ आवर ऑब्जर्व किया जाता है 26, इस साल 2022 में 26 मार्च को था। इसलिए हम ऐसे मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि last Saturday of, last Saturday of March, उस दिन जो भी दिन होगा हम उस दिन ऑब्जर्व करेंगे अर्थ आवर को। और इस बार 2022 में हमने 26 मार्च को ऑब्जर्व किया। तो फ्रेंड्स ये था हमारा सेशन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट करके जरूर बताना अगर आप चाहते हैं ऐसा सेशन फ्यूचर में आता रहे। एंड फ्रेंड्स आप इसके अलावा हमारे और भी टॉपिक्स यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, जैसे national affairs, international affairs, sports, awards. आप ये सारी टॉपिक आप मेरे नाम से देखिए, sports by Vikas Rana, national affairs by Vikas Rana, current affairs by Vikas Rana, daily current affairs Ashu sir ले रहे हैं, मैं नहीं ले रहा हूं, लेकिन आप उस पर भी जाके देख सकते हैं कि हम वीकली और मंथली भी कराते हैं। Weekly current affairs by Vikas Rana, monthly current affairs by Vikas Rana, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोनों, मंथली और वीकली, तो इनकी वीडियो जरूर देखिएगा। That's all for the day friends, ये हमारी वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 7677333862, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड आई मेक श्योर कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहां पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of AffairsCloud dot com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।